नमस्कार, आप Bharat Live देख रहे हैं। Bihar में बढ़ती राजनीतिक गतिविधियों के बीच सभी पार्टी अपने स्तर पर अपने नेताओं और कार्यकर्ताओं को एकजुट करने में लगी हुई है। आपने पिछले दिनों देखा था किस तरीके से लोजपा प्रकरण हुआ, अब इसको अधिक बताने की जरूरत नहीं है। इसके बाद ये खबरें आई कि आरजेडी के कुछ विधायक जेडीयू के संपर्क में है। जेडीयू नेता उपेंद्र कुशवाहा ने यह दावा कर दिया। फिर तेजस्वी यादव ने भी ये दावा कर दिया कि आने वाले दो से तीन महीने में सरकार गिर जाएगी। उसके बाद एक और खबरें आई कि कांग्रेस के कुछ विधायक जेडीयू के संपर्क में हैं। उसके बाद कांग्रेस आलाकमान और कांग्रेस के तमाम नेताओं में खलबली मच गई कि वो कौन से नेता हैं जो जेडीयू के संपर्क में हैं। अशोक चौधरी जो पहले कांग्रेस में थे, अब जेडीयू में जा चुके हैं। उन्होंने अपने साथ तीन चार ऐसे नेताओं को पहले भी ले जा चुके हैं। इसको लेकर इस बार कांग्रेस आलाकमान सचेत है। कांग्रेस आलाकमान ने इस बारे में सफाई देते हुए कहा कि इस बार कांग्रेस का कोई भी कार्यकर्ता, कोई भी नेता टूटने वाला नहीं है। कांग्रेस एक बड़ी पार्टी है। इसको लेकर कांग्रेस के पटना के जो कार्यालय है वहां पे सदाकत आश्रम में एक बैठक भी की गई और उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया गया। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से कांग्रेस ने अपने नेताओं को ये संदेश देना शुरू कर दिया कि कांग्रेस Bihar में अभी भी एक्टिव है, यानी कहीं ना कहीं कांग्रेस Bihar में जो शून्य पड़ी हुई थी उसको अब जगाने का काम शुरू हो चुका है। जेडीयू ने जिस तरीके से कांग्रेस पर हमला बोला, जेडीयू के नेताओं का ये दावा था, कई सूत्रों के हवाले से खबर आ रही थी कि हो सकता है कि कांग्रेस के कुछ विधायक जेडीयू के संपर्क में हैं, क्योंकि ऐसा पहली कई बार हो चुका है। आपको बता दें कि पिछले दो बार से जेडीयू का ये अटैम्प्ट खाली जा रहा है। जेडीयू दो बार से प्रयास कर रही है कि हमारे पार्टी में कांग्रेस के नेता आ जाएं, लेकिन इस बार भी खाली रहा। पटना पटना में आए दिल्ली से कांग्रेस के कई बड़े नेता और उन्होंने बैठक की। अब ये खबरें आ रही हैं कि आज राहुल गांधी ने सबको बुलाया है, यानी कांग्रेस के जितने भी विधायक हैं, जितने एमएलसी हैं और जितने भी बड़े नेता हैं Bihar के, सभी को राहुल गांधी ने दिल्ली बुलाया है। ये खबरें पहले भी आ रही थी कि सोनिया गांधी कांग्रेस के सभी MLA से मुलाकात कर सकती हैं, MLA और एमएलसी से मुलाकात कर सकती हैं, Bihar के उन तमाम नेताओं से मुलाकात कर सकती हैं। सदाकत आश्रम में भक्तचरण दास ने सभी से मुलाकातें की, टूट की खबरों को उन्होंने खंडन किया। अब आज कांग्रेस के बड़े आला कमान की जो बैठक होनी है दिल्ली में, उसके लिए मदन मोहन झा, प्रेमचंद मिश्रा सभी लोग दिल्ली रवाना हो चुके हैं और इस बीच राहुल गांधी उन सभी लोगों से मुलाकात करेंगे और कांग्रेस की टूट की स्थिति को देखते हुए, क्योंकि कांग्रेस जिस तरीके से कई राज्यों में टूटकर बिखर गई, कई राज्यों में सीट आने के बावजूद सरकार नहीं बना पाई, दूसरे नंबर की पार्टी बनकर रह गई, तो इसको देखते हुए कांग्रेस आलाकमान इस बार सचेत है। और कहीं ना कहीं तेजस्वी यादव ने जिस प्रकार का दावा किया था कि आने वाले दो से तीन महीने में सरकार गिर जाएगी, उसको लेकर कांग्रेस ने बैठक करनी शुरू कर दी है। राहुल गांधी ने कांग्रेस के तमाम नेताओं को दिल्ली बुलाया है। अब देखना यह होगा कि आज के मीटिंग्स के बाद क्या कुछ निकलकर सामने आता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।